News4Nation की एक पुकार, घर पर रहिए सपरिवार। Stay home, stay safe.
नमस्कार, मैं रोहित कुमार, आप News4Nation देख रहे हैं। खबर है bihar से, जहां के Katihar जिले में अचानक से कुछ मछुआरों के हाथ एक रहस्यमय मूर्ति लगी है। तस्वीरें देख रहे हैं आप bihar के Katihar की, जहां पर मछुआरे जब मछली पकड़ने के लिए नदी में उतरे तो उनको एक मूर्ति मिली है। बताया जा रहा है कि ये मूर्ति भगवान ब्रह्मा की है, जिसके बाद तरह तरह की जो चर्चाएं हैं वो शुरू हो गई हैं। जानकारी के मुताबिक Katihar जिले के आजमनगर थाना क्षेत्र के महानंदा नदी में मछली मारने गए मछुआरों को संगमरमर की मूर्ति हाथ लगी, जिसके बाद तमाम तरह की जो चर्चाएं हैं वो जोर पकड़ने लगी। मूर्ति देख करके ऐसा प्रतीत हो रहा है कि वो ब्रह्मा, विष्णु और महेश की है। आपको बताएं कि इस मूर्ति के मिलने के बाद वहां पर इलाके में इसको लेकर खूब चर्चा हो रही है। मछुआरों की माने तो वह लोग मछली मारने गए थे, इसी दौरान मूर्ति हाथ लगी है।
आजमनगर पंचायत में बांध के करीब, घाट के करीब, नदी के उस पार, और ये मूर्ति कोई ला के मछुआरा हमको दिया।
नदी के उस पार
वो काली जी का जहाँ मंदिर है उस मंदिर के पास और रखे।
हम लोग रखे
हम लोग जब भीड़ इतना काफ़ी होने चला, उस भीड़ के कारण हम लोग प्रशासन को ये मूर्ति सौंपे और भीड़ ना हो, समाज हमारा फ्रेश रहे।
काफ़ी हो चुके हैं ताकि भीड़ ना हो। क्या चीज़ का मूर्ति है?
ये मूर्ति ब्रह्मा विष्णु महेश का है और छः मुख का मूर्ति है।
छः मुख वाला
उस मूर्ति को समाज के बढ़िया के लिए प्रशासन को दिए।
स्थापना करेंगे,
उससे प्रशासन से हम लोग एक महीना पंद्रह दिन के बाद ये मूर्ति वापसी लेंगे।
बाद में लेंगे।
सूचना के बाद भीड़ इकट्ठा हो गई और उसके बाद तत्काल जो थाना है वो एक्टिव हो गया। उसने मूर्ति को फिलहाल जब्त कर लिया है। मूर्ति की साफ सफाई की गई है और साफ सफाई के बाद मूर्ति को थाने में रखा गया है। आपको बताएं कि महानंदा नदी जो है उस नदी में बड़ी संख्या में जो मछुआरे हैं वो मछली मारने के लिए जाया करते हैं और जब वो जाल डालते हैं तो अमूमन उसमें मछलियाँ जो हैं वो फंस जाती हैं। ऐसे में इतनी भारी मूर्ति का जाल में फंसना ये अपने आप में बड़ा सवाल है और इन तमाम चीज़ों के बीच में अब जो चर्चा का बाजार है वो गर्म हो गया है। Katihar में अब लोग इसको किसी दैविक चमत्कार के तौर पे देख रहे हैं, तो दूसरी तरफ लोग ये मान रहे हैं कि इस मूर्ति के मिलने का कोई बड़ा रहस्य हो सकता है। आपको बताएं कि कोरोना वायरस की वजह से वैसे तो नदियों में इस तरह के किसी भी मछली मारने या दूसरी चीज़ों को लेकर के प्रतिबंध लगा हुआ है, लेकिन सबसे ख़ास बात यह है कि महानंदा नदी में जब जो मछुआरे हैं वो जब दाखिल होते हैं मछली पकड़ने के लिए तो अचानक से उनके जाल में एक भगवान ब्रह्मा से जुड़ी हुई जो प्रतिमा है, जो मूर्ति है, वो मिलती है और उसके बाद वहाँ पर इसको लेकर के चर्चा शुरू हो गई है। फिलहाल की बात करें तो इस मूर्ति को थाने में रखा गया है साफ सफाई के बाद, और लोग जो हैं इस मूर्ति के दर्शन के लिए, उसे देखने के लिए लगातार थाने के बाहर भीड़ जमा किए हुए हैं। फिलहाल इतना ही, देखते रहिए News4Nation। नमस्कार।